इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Android 14 में एक न्यू अपडेट आया है, न्यू सेटिंग्स आई है Flash notification की। तो ये है क्या, इसे कैसे यूज़ करें, यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा, आइए जानते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आ जाएं और चाहे तो यहाँ पर आप Flash notification सर्च कर सकते हैं, नहीं तो आप नीचे की तरफ जाएं और यहाँ पर आपको दिख जाएगा एक्सेसिबिलिटी, इस पे क्लिक कर लें। यहाँ पर है एडवांस सेटिंग, इस पे क्लिक करें। यहाँ आपको दिख जाएगा Flash notification, क्लिक कर लें। अब यहाँ पर Camera Flash notification, अगर आप ये ऑन कर देते हैं और यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं कौन-कौन सी ऐप में Camera Flash notification ऑन होनी चाहिए, ठीक है। तो जो भी ऐप में आपने सेलेक्ट किया है, जब भी उन ऐप में कोई notification होगी या आपका कोई कॉल आ रहा होगा, कोई अलार्म होगा, तो आपके कैमरे की फ्लैश जलने लगेगी, ठीक है। और इसी तरीके से Screen Flash notification, अगर आप इसे ऑन कर देते हैं, या आप सारी एप्लीकेशन के लिए सेलेक्ट कर लें या फिर यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लें जिन ऐप में आप लगाना चाहते हैं, आ, Screen Flash notification. तो होगा क्या कि जैसे ही कोई भी notification आएगी किसी भी ऐप में तो आपकी स्क्रीन फ्लैश होगी। कैसे होगी यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए आपको येलो येलो कलर का दिख रहा होगा और कैमरा किस तरीके से होगा मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। देखिए पीछे यहाँ पर अभी बन के आएगा लोगो, देख सकते हैं आप। और स्क्रीन कैसे फ्लैश होगी वो भी यहाँ पर देखिए बन के आया है। यहाँ पे प्रीव्यू भी आप देख सकते हैं, येलो कलर की हो गई है। आप चाहें तो कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ पर, स्क्रीन किस तरीके से फ्लैश हो उसका भी। तो यही होता है Flash notification. उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखें। Bye bye.